हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं और उसके बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं और बहुत सुंदर सुंदर अपने पोस्टर को बना सकते हैं। हम जैसा भी चाहें यूट्यूब के लिए थंबनेल बना सकते हैं, एक पोस्टर बना सकते हैं या कुछ भी, ठीक है। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, एक सॉफ्टवेयर है या एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन इसे कह सकते हैं और इसका नाम है पिक्सल लैब। जी हाँ, इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है। इसमें आपको जाना है और इमेज को सेलेक्ट करना है जिस इमेज को आप एडिट करना चाहते हैं। तो मैं इसमें रिस्टोर में जाता हूँ और अपना एक पिक्चर उठा लेता हूँ यहाँ से, जो भी मेरे को पसंद आता है मैं उसे इसमें से सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ काफ़ी सारे पिक्चर हैं, तो मैं इसमें से ऐसा पिक्चर ढूंढता हूँ जो कि थोड़ा यूज़ में भी आ जाए। तो मैं इनमें से ये वाली पिक्चर को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये काफ़ी देखने में ठीक ठाक लग रहा है और अब मैं इसे एडिट करूँगा, पीछे का पूरा जो बैकग्राउंड है उसे हटाऊँगा, ठीक है। तो ये देखिए, ये है इमेज, मैंने यहाँ पे इसे लगा लिया है और लगाने के बाद थोड़ी साइज़ को मैंने इसकी इंक्रीज़ कर लिया ताकि थोड़ा बड़ा हो जाए। और उसके बाद हम नॉर्मली चलेंगे अब आगे की तरफ और ये देखिए यहाँ एक ऑप्शन दिख रहा है आपको कलर फिल्टर का। तो मैं सबसे पहले इसके जो कलर है, ब्राइटनेस है, उसको एडजस्ट कर लूँगा जैसा भी मेरे अकॉर्डिंग चाहिए। आप अपने अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट कर लेना, जैसा भी आपको चाहिए, ज़्यादा ब्राइटनेस चाहिए, कम चाहिए, उसके हिसाब से अपना इसमें लगा लेना, ठीक है। तो मैं इसे थोड़ा सा इसका जो है ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करता हूँ। मैंने इसे कर लिया ग्यारह और इसके कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा मैं नॉर्मल रखूँगा, ठीक है। ये देखिए बहुत ज़्यादा हो गया ये, तो मैं थोड़ा सा इसे नॉर्मल ऐसा ताकि लगे मीडियम, ओके। तो कॉन्ट्रास्ट इतना भी ठीक है नॉर्मली, ओके। अब हम चलेंगे इरेज पे। तो अगला है हमारा काम इरेज, बैकग्राउंड को हटाना यहाँ से, सारे बैकग्राउंड को रिमूव कर देंगे यहाँ से, ठीक है। तो ये देखिए, इसे रिमूव करने के लिए हमें सिंपली कुछ काम को करना, जैसे ये देखिए मैंने इसको इंक्रीज किया, जिससे कि क्या हो रहा है, ब्लर में ये इरेज कर रहा है। तो हमें ब्लर में नहीं करना, हमें क्लियर इरेज करना है। तो सबसे पहले मैंने क्लिक किया साइज पे और इसके बाद मैंने इसको कर लिया जूम आउट, पूरा साढ़े तीन सौ से लेकर पाँच सौ तक इसमें जूम आउट कर सकते हैं ताकि हम इसको अच्छे से इसके बैकग्राउंड को इरेज कर पाएँ, ठीक है। जूम आउट करने के बाद मैंने उस पर डबल क्लिक किया और उसे हटा दिया। और यहाँ पे जो है मैं इरेजर को थोड़ा सा नॉर्मल रखता हूँ क्योंकि मुझे है साइड को इरेज करना है, ठीक है। तो ये देखिए साइड इरेज करने के लिए बहुत ही ध्यान से अपने फिंगर का यूज़ करते हुए इसको यहाँ से इरेज करना है। और ये करना बड़ा ही आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप मुश्किल से एक से दो मिनट या तीन मिनट लगेंगे आपको इसे इरेज करने में। तो देखिए इस तरीके से बस ध्यान रखना है कि आपके फ़ोटो इरेज ना हो, ठीक है। ये देखिए मैं इस तरीके से इसे इरेज कर रहा हूँ। और बाद में आप इसमें क्या करते हैं, स्टॉक्स लगा के अगर थोड़ा बहुत रह जाता है तो आप उसे रिमूव कर सकते हैं ईजिली, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से अपने जो ईयर है या फिर जैसा भी देखिए, अब यहाँ तक मैंने इरेज कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, इसे दोबारा से इसकी जो है साइज़ को इंक्रीज़ करूँगा। तो अब मुझे इस प्लस के निशान पे क्लिक करना है और अब मैंने इसे थोड़ा और ऊपर कर लिया है और अब मैं इसे यहाँ से वापस बंद कर दिया प्लस को, और दोबारा से मैं यहाँ से इसे इरेज करना स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। अगर मान लीजिए आप छोटे में करते हैं, छोटा करके, तो जो भी आपकी जो एरर्स हैं, मतलब कि जो भी आपका कटिंग है बैकग्राउंड की, वो अच्छा नहीं होगा। यहाँ से मैं अपने थोड़ा सा ईयर को भी हटा दूंगा, क्योंकि उसके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो फिर मेरे जो है पिक्चर में मेंशन हो जाएगा, ठीक है। तो उस चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है। मैंने दोबारा से इसे सेट कर लिया है और अब मैं थोड़ा सा इसके साइज़ को नॉर्मल और कम कर देता हूँ, क्योंकि अब ईयर आ गया है तो इस पर थोड़ा ऊपर नीचे ज़्यादा होता है। ये देखिए यहाँ पे आपको सामने एक थ्री डी ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें आप देख पाते हैं कि आप कहाँ कहाँ पे एडिट कर रहे हैं। तो देखिए ये जो मेरे ईयर देख रहे हैं सारे, देख रहे हैं कितना जूम होकर दिख रहा है। तो मैं इसके अकॉर्डिंग जो है सेट करता हुआ चल रहा हूँ ताकि ये नीचे ना जाए और ज़्यादा ऊपर ना जाए। तो मैं एक नॉर्मल रख के चल रहा हूँ ताकि मेरा जो पिक्चर है जेन्युइन रहे और अच्छे से इसका background remove हो जाए। ये देखिए मैं ओनली फॉर इस पिक्चर में देख रहा हूँ, जो कि आपको डॉट का निशान दिख रहा है, ठीक है। उसके साथ आपको चलते जाना है और ऐसे ही आराम आराम से आप क्या है पूरे पिक्चर को कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं मैंने साइड का सारा का सारा रिमूव कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें अब अपना जो है बड़ा इरेजर यूज़ करने वाला हूँ ताकि सारा जो है फटाफट इरेज हो जाए। तो आपको नॉर्मली कुछ नहीं करना है, इसके साइज़ को करना है कम और यूज़ करना है आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है अपने इरेजर को, और उसके बाद सभी को जो है ईजिली आप इरेज कर पाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इसमें सारा कुछ जो है इरेज कर दिया है फाइनली। और इसमें क्या है, आप बहुत ही आसानी से एक बार बस थोड़ा सा टाइम लगता है जब आपको साइड कॉर्नर्स को इरेज करने होते हैं, ठीक है। उसे करने के बाद आपको इसमें कोई भी समय नहीं लगता इरेज करने में, आप बहुत ही कम टाइम में सारे को इरेज कर पाएंगे। जैसा कि, जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे मैंने सारे के सारे जो है इमेज को की बैकग्राउंड को इरेज कर दिया है और ये इस तरीके से हमें दिख रहा है पूरा ट्रांसपेरेंट। यहाँ थोड़ा सा रह गया तो उसे मैं इरेज कर लेता हूँ फटाफट। तो उसके लिए भी आपको प्लस में जाना है और ये देखिए मैंने इसे इरेज कर दिया, ठीक है। तो ये बिल्कुल क्लियर है हमारा बैकग्राउंड। अब जहाँ भी हम सेट करेंगे किसी भी कलर में तो वो अब सेट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको प्लेस कैसे करना है किसी भी इमेज के ऊपर। तो उसके लिए आपको सिंपली जाना है अपने, अ, ब्राउज़र में, या फिर आप जहाँ से भी इमेज रख रखे हैं गैलरी में, यहाँ गया और मैं यहाँ से एक, अ, नॉर्मल सा कोई भी पिक्चर उठा लेता हूँ जहाँ पे इसे लगाना है। तो मैं यहाँ पे ये रोबोट वाली जो एआई का है, ये तो एक एग्जांपल है, आप कहीं भी इसे लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ लगा लिया और अब जो है मुझे लगता है इसकी साइज़ को करते हैं सेट। तो साइज़ करने के लिए हमें जाना है यहाँ पे जो है मैं इस, इस इमेज को लेने के बाद आप इसको पूरे स्क्रीन में कर लें, जैसा भी आपको इमेज चाहिए वो यूज़ करने के बाद। मैंने इसको फुल स्क्रीन कर लिया है और पहले वाले फ़ोटो को सेव कर लिया। अब मैं दोबारा गैलरी में जाऊंगा और जाने के बाद इमेज में जाना है और मैंने इसको पिक्सल लैब में सेव किया है तो मैंने इसको यहाँ से निकाल लिया। आप यहाँ से क्रॉप कर लें या ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है।
अब इसको देखिए मैंने यहाँ पे ले आया। अब मुझे ये प्लेस करना है तो इस साइड अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि आधा कटा हुआ साइड से, तो इसको ऊपर भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तो इसको हम कर लेते हैं साइड में साइड। हाँ, तो यहाँ बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग आप जैसे भी यूज़ करना चाहें वैसे कर सकते हैं। और ये एक तरह फ़ोटो सॉफ्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर से बहुत ही बढ़िया लग रहा है मेरा फ़ोटो। आप इसको कहीं भी इजीली प्लेस कर सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक लग रहा है तो ओके है। तो यहाँ पे मैंने इसे फिट कर दिया और आप, आप इसको जो है सेव कर सकते हैं गैलरी में। तो यहाँ पे देखिए इसको अपने अकॉर्डिंग आपको जैसे एडजस्ट करना है, जैसा भी लुक देना है वैसे आप दे सकते हैं। और यहाँ से मैं इस इमेज को कर लेता हूँ सेव। यहाँ क्वालिटी आपको रखना है हाई ताकि जो है ये पिक्सल फटे नहीं। अब सेविंग इमेज हो रहा है, अब हमारा जो है गैलरी में सेव हो चुका है। अब मैं इसको जैसा भी यूज़ करना चाहूँ कर सकता हूँ। देन अब हम इसमें एक और बना लेते हैं। तो यहाँ से मैं एक और इमेज लेना चाहूँगा आप सभी को दिखाने के लिए। तो यहाँ से मैं एक बनाता हूँ बुक, बुक के ऊपर अपना एक इमेज लगा के दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने लिया इकोनॉमिक, इंडियन इकोनॉमिक्स को और यहाँ पे अपना पिक्चर लगा के आप सभी को दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा इंडियन इकोनॉमिक्स और इसको मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया। और प्लेस करने के बाद अब इसके साथ जो है हमें करना होगा साइज़, और साइज़ के लिए आप इसमें यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको पसंद है। तो मैं यहाँ पे 2560 को हटा के यहाँ पे डाल दिया मैंने 1250, और इस साइड की तरफ एक बुक का जो ब्रीथ होता है वो नॉर्मली 1250 से लेकर के यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इसे 1900 समथिंग। तो ये रेशियो मैंने डाल दिया पच्चीस भाई अड़तीस का रेशियो। तो ये देखिए यहाँ पे ये इस तरीके से फिट हो गया। तो हमारा पीछे बैकग्राउंड हट चुका पूरा। और मैं इस बुक को थोड़ा अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि इसमें जो है इसका पूरा जो भी लिखा हुआ है इसके पेज पे वो सारा हमें दिख पाए। तो ये देखिए अब ये पूरा दिख रहा है। तो अब मैं इसको थोड़ा सा सेंटर में रखूँगा और उसके बाद मैं इसे थोड़ा सा डाउन ब्रीथ को बढ़ाने के बाद अब मैं इसे क्या करूँ, नीचे की तरफ थोड़ा मैं खींच दूंगा जिससे कि इसकी हाइट भी पूरा आ जाए इस पिक्चर में, कहीं से भी जो है हमारा इसमें एरर ना रहे। तो ये देखिए इसको मैंने इस तरीके से खींच लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब दोबारा जाऊँगा गैलरी में और यहाँ से उठाऊंगा अपने उस पिक्चर को जो हमने अभी एडिट किया है। तो ये देखिए ये वाला सेव हो चुका पहला। अब मैं यहाँ से वापस उस इमेज को उठाया और यहाँ से एक अलग ही इमेज लिया जो कि उसी तरीके से क्रॉप किया हुआ है, ठीक है। और इसको मैंने हल्का सा क्रॉप कर लिया और ये देखिए मेरा यहाँ पे इमेज आ चुका है। तो मैं इसको यहाँ पे सेट करूँ, यहाँ अच्छा नहीं लगेगा, बाकी यहाँ पे बहुत बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने यहाँ पे रख लिया और उसके बाद ये थोड़ा सा अलग लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि मैंने इसको एडिट किया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें जो है कलर को एडजस्ट करेंगे, फिल्टर करेंगे, ठीक है, ताकि इससे मैच हो जाए। तो ये अच्छा लग रहा है, बाकी ये इससे काफ़ी मैचिंग मैचिंग लग रहा है, है ना। तो ये नॉर्मल बढ़िया लग रहा है मेरे को, जो कि लग रहा है कि हाँ इसके लिए ये यूज़फुल है। तो ये देखिए मैं इसको थोड़ा और बढ़ा देता हूँ और नॉर्मली ज़्यादा हो गए यहाँ से, तो कलर कलरफुल हो जा रहा है, जिससे कि ह्यू से तो हमें हुई का यूज़ आप बहुत ही कम करें। लाल पीले इंसान वैसे अच्छे नहीं लगते, कॉन्ट्रास्ट का यूज़ कर सकते हैं आप।
ब्राइटनेस का यूज़ कर सकते हैं और सेचुरेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे कर दिया सेव। अब मैं इसे अपने गैलरी में डाल दिया इस तरीके से। तो ये हो चुका है हमारा फाइनली जो इमेज सेव। और अब मैं इसको जहाँ भी यूज़ करना चाहूँ अपने अकॉर्डिंग वहाँ पे इसको यूज कर सकता हूँ। और उसके बाद आप एक बढ़िया से इसे पोस्टर तैयार कर सकते हैं। तो ये जो एप्लीकेशन है इसका नाम है काइन मास्टर। ये आपको जो है प्ले स्टोर पे ईजिली अवेलेबल मिल जाएगा, जहाँ से कि आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये देखिए ये रहा हमारा इमेज जो कि अभी हमने क्रिएट किया है। वंडरफुल, मतलब बिल्कुल ही मैचिंग लग रहा है उसके साथ, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि हमने एडिट किया हुआ है। तो गाइज़ वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आई हो तो लाइक करना, और अगर आपके माइंड में कोई डाउट हो, किसी तरह की क्वेरीज हो, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जय हिंद, जय।